nagpur ग्रामीण में स्थित बाजारगांव क्षेत्र में ग्रीष्मकालीन मूंगफली की बुआई की शुरुआत हो गई है। सोयाबीन और कपास में बड़ा नुकसान होने के बाद किसान आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं। ग्रीष्मकालीन मूंगफली किसानों का आखिरी दाव समझा जाता है, जिसकी बुआई की शुरुआत जनवरी से फरवरी तक की होती है। मई के महीने तक किसान के लिए फसल मंडी में बेचने के उपयुक्त हो जाती है। 15 जनवरी से 15 फरवरी के बीच इस फसल की बुआई की जाती है। 105 से 115 दिन की ये फसल रहती है, जिसमें 30 से 40 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उत्पादन का अनुमान है। इस फसल के लिए जमीन में गोबर का खाद डाला जाता है और सिंचाई करनी पड़ती है। पिछले चार साल से बाजारगांव क्षेत्र में ग्रीष्मकालीन मूंगफली की फसल ले रहे हैं, जिसमें अच्छा उत्पादन होने का दावा किसान कर रहे हैं। गेहूं और चना में अच्छा उत्पादन होने के बाद भी अच्छा दाम नहीं मिलने के कारण किसानों ने इस फसल का चयन किया। ग्रीष्म में जिन किसानों के पास पानी की अच्छी सुविधा है, उनकी ये पहली पसंद कहलाई जा रही है। क्षेत्र के किसान प्रकाश इवनाते इन्होंने बताया कि गेहूं और चना से ज्यादा कीमत और उत्पादन हमें इस फसल से मिल रही है। 6000 प्रति क्विंटल कीमत हमें पिछले साल भी मिली थी। इस वजह से हमारी अपेक्षा और बढ़ी है। पारंपरिक फसलों को नए तकनीकों के सहयोग से खेती करें तो निश्चित ही खेती में सफलता मिलेगी, ऐसा क्षेत्र के किसान प्रकाश इवनाते इन्होंने बताया। BCN news के लिए बाजार गांव से विलास उइके की रिपोर्ट।